अस्सलाम वालेकुम children, how are you all? Hope you all are fine and doing very well. बच्चों, आज जिस टॉपिक को हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है friction. तो बात करेंगे friction क्या होती है, इसके क्या एडवांटेजेस हैं और इसके क्या डिसएडवांटेजेस हैं, मतलब इसके क्या फ़ायदे हैं और इसके क्या नुकसानात हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं friction की। What is friction? Friction क्या होती है? Friction is a force that stops और tend to stops the moving objects. ठीक है, friction वो फोर्स होती है जो या तो किसी बॉडी को, मूविंग बॉडी को स्टॉप करती है या फिर टेंड टू स्टॉप, मतलब या इस मूविंग बॉडी को रोक देती है या फिर उसको रोकने की कोशिश करती है। ये रेजिस्टिव फोर्स होती है, मतलब ये मूविंग ऑब्जेक्ट्स को रोकने का काम करती है, या तो कम्प्लीटली रोक देती है या फिर उसको रोकने की कोशिश करती है। तो friction एक्ट कैसे करती है? Friction जो होती है वो एक्ट करती है against the direction of motion. मतलब इस बात का ये है कि friction तब एक्ट करती है जब एक बॉडी मूव कर रहा हो तो वो उसके मुखालिफ सिमत से एक्ट करती है। ठीक है, लाइक आपका एक मूविंग बॉल है, जब वो बॉल मूव कर रहा है तो friction दूसरी तरफ से एक्ट करके उसको स्टॉप कर देगी या फिर उसकी मूवमेंट को स्लो डाउन कर देगी। अब बात करते हैं friction होती कैसे है। Friction उस वक्त होती है जब एक बॉडी किसी दूसरी बॉडी के साथ कांटेक्ट के ज़रिए मूव कर रहा हो। सपोज आपके पास एक फुटबॉल है, ठीक है, आपने उसको ग्राउंड पे रखा और फुटबॉल को किक किया, फुटबॉल जो है वो सर्टेन डिस्टेंस कवर करेगा और रुक जाएगा। अब आपने ये देखना है कि फुटबॉल रुक क्यों गया और उसकी मूवमेंट जो थी वो स्लो डाउन कैसे हुई। तो बच्चों, यहीं पे friction जो है वो अपना अमल करती है। Friction ने कैसे अमल किया? क्योंकि फुटबॉल जो था वो ग्राउंड से इन कांटेक्ट होके मूव कर रहा था। मतलब मैंने आपको पहले बताया था friction तब होती है जब एक बॉडी मूव करे in contact with the other body. तो फुटबॉल कैसे मूव कर रहा था? वो in contact with the ground, ठीक है, वो ग्राउंड पे मूव कर रहा था, in contact with the ground move कर रहा था। तो जो friction थी उसने उसको आहिस्ता आहिस्ता पहले स्लो किया, फिर उसको स्टॉप कर दिया, उसकी मूवमेंट को रोक दिया। ठीक है, तो उम्मीद करती हूँ आपको जो है friction का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ आ गया होगा। Friction जो होती है वो रेजिस्टिव फोर्स होती है जो मूविंग ऑब्जेक्ट्स को रोक देती है, उनकी मूवमेंट को स्लो डाउन कर देती है। ठीक है, अब बात करेंगे friction के एडवांटेजेस की। Friction के क्या फ़ायदे हैं आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी में? Friction अहमियत की हामिल क्यों है, क्यों ज़रूरी है friction? तो बच्चों, friction इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपका जो PEN है आपके पेपर के ऊपर राइटिंग करने के लिए friction का होना ज़रूरी है।
अगर पेपर के ऊपर friction नहीं है, ठीक है, तो आपका PEN राइट नहीं कर सकता। इसकी मैं एक सादा सी एग्जांपल दूंगी। आप दो किस्म के पेपर लें, एक सादा पेपर ले लें और एक पेपर के ऊपर आप प्लास्टिक शीट से उसको कवर कर दें। अब आप एक PEN लें, आपने जो सादा पेपर है उसके ऊपर अपना नेम राइट करना है, ठीक है, और दूसरा जो प्लास्टिक शीट वाला पेपर है आपने उसके ऊपर भी अपना नेम राइट करने की कोशिश करनी है। तो बच्चों आप क्या ऑब्जर्व करोगे, आप ये देखोगे कि जो सादा पेपर था उसके ऊपर जो आपने राइटिंग की वो क्विकली हो गई, वो जल्दी से हो गई, और जो दो-, प्लास्टिक शीट वाला पेपर था उसके ऊपर राइटिंग बहुत मुश्किल और या फिर राइटिंग नहीं हो सकती। वो इस वजह से कि जो सादा पेपर था उसके ऊपर रेजिस्टिव फोर्स, मतलब मुखालिफ सिमत से आने वाली जो फोर्स थी वो ज़्यादा थी, friction ज़्यादा थी, और जो प्लास्टिक शीट वाला पेपर था उसके ऊपर कोई friction नहीं थी या फिर बहुत कम friction थी, जिसकी वजह से राइटिंग नहीं हो पाती। अब बात करते हैं friction की अहमियत की। तो friction जिस तरह राइटिंग के लिए इम्पॉर्टेंट है, बिल्कुल इसी तरह आपकी मैचस्टिक को जलाने के लिए friction जो है वो काम आती है। जैसे ही आप जो है माचिस के डिब्बी को खोलते हो, उसमें से एक मैचस्टिक निकाल के उसको इग्नाइट करने की कोशिश करते हो, तो आप friction प्रोड्यूस करते हो, ठीक है, आप friction पैदा करते हो उस माचिस की तीली को माचिस की डब्बी के साथ रगड़ के। Friction बेसिकली एक रगड़ का काम करती है, ठीक है, रेजिस्टिव फोर्स है, मैं बार बार बात कर रही हूँ रेजिस्टिव फोर्स की। और friction किस तरह काम आती है हमारे आपके ग्राउंड पे मूव करने के लिए friction अहमियत की हामिल है। अगर ग्राउंड पे friction नहीं होगी आपका पाँव स्लिप कर जाएगा, आप गिर जाओगे। सपोज करें जैसे आप घरों में फर्श को वॉश करते हो, ठीक है, तो फर्श के ऊपर क्या होता है, पानी जब होता है आपका पाँव बड़ी जल्दी से फिसलता है और आप गिर जाओगे। एज़ कंपेयर टू जब आपका जो फर्श है वो ड्राई होगा तो आप उसके ऊपर इजीली मूव कर सकते हो, क्योंकि ड्राई फर्श के ऊपर friction बेहतरीन तरीके से काम कर सकती है। अब बात करते हैं गाड़ियों में friction किस तरह से काम आती है। आपकी जो व्हीकल्स होती हैं, आपकी जो गाड़ियाँ होती हैं, आपकी बाइक्स होती हैं, जितनी भी मूविंग व्हीकल्स हैं वो friction की वजह से मूव करती हैं आपके रोड के ऊपर। आपका जो रोड होता है वो आपकी गाड़ी को friction देता है तो ही गाड़ी रोड के ऊपर मूव करती है, स्लिप नहीं करती। इसी तरह अगर बारिश हो जाए, ठीक है, या फिर कुछ ऐसे हालात हो जाएं कि आपका रोड स्लिपरी हो गया है, friction रिड्यूस हो गई है, तो आपकी जो गाड़ियां हैं वो फिसलना शुरू हो जाती हैं। इसी तरह आपका डोर है, वुडन डोर, आपने उसमें कील लगाना है तो आप हैमर की मदद से फोर्स अप्लाई करते हो तो friction की वजह से आपकी जो नेल है आपकी वुड के अंदर जो है फिक्स होती है। अब बात करते हैं इसके डिसएडवांटेजेस की। जिस तरह आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी में friction के बहुत सारे फ़ायदे हैं, बिल्कुल उसी तरह से friction के बहुत सारे नुकसानात भी हैं।
Friction जो होती है आपके जूतों को वॉर्न आउट कर देती है, उनको तोड़ देती है, उनका जो जूते की बेस होती है वो friction की वजह से ख़राब हो जाती है। जैसे आप किसी रोड पे चल रहे हो, रोड पे friction ज़्यादा है, वो रोड जो है वो थोड़ा मतलब अगर सपोज़ करें टूटा फूटा रोड है तो उसमें ज़्यादा friction होगी। जैसे ही आप चलोगे तो आपके जूते की जो लोअर सरफेस है वो ख़राब हो जाती है। बिल्कुल इसी तरह से जो गाड़ियों के पहिए होते हैं, गाड़ियों के व्हील्स होते हैं, वो भी friction की वजह से वॉर्न आउट कर जाते हैं, वेयर एंड टेयर जो होता है वो उनमें हो जाता है, मतलब वो फट जाते हैं, वो ख़राब हो जाते हैं। बिल्कुल इसी तरह से जो friction होती है वो मूविंग मशीन्स के अंदर जो है वो वेयर एंड टेयर का काम करती है over the period of time. ठीक है, विद द टाइम क्या होता है, friction की वजह से मशीनों के जो डिफरेंट पार्ट्स होते हैं, जो मूविंग पार्ट्स होते हैं, वो ख़राब हो जाना शुरू हो जाते हैं और आहिस्ता आहिस्ता आपकी मशीन जो है वो यूज़लेस हो जाती है। तो बच्चों आज हमने बात की friction की, friction क्या होती है, इसके क्या एडवांटेजेस मतलब इसके क्या फ़ायदे हैं और क्या डिसएडवांटेजेस मतलब इसके क्या नुकसानात हैं। उम्मीद करती हूँ आज का लेसन आपको समझ आया होगा। मज़ीद अंडरस्टैंडिंग के लिए अपनी बुक से रीडिंग कीजिए। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।